Hello friends, welcome back. आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो English Honours final year में या फिर सेकेंड ईयर में सब्सिडियरी में पढ़ाई जाती है। उस चैप्टर का नाम है the voice of God. Khushwant Singh इस स्टोरी को लिखा है और ये स्लाइस ऑफ लाइफ में एक इस स्टोरी को कलेक्ट किया गया है। अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में अलग-अलग बुक के नाम से जाना जाता है, लेकिन ये जो कलेक्शन ऑफ स्टोरीज है वो स्लाइस ऑफ लाइफ के नाम से जाना जाता है, जो स्पेशली पटना यूनिवर्सिटी और बिहार के यूनिवर्सिटीज़ में ये पढ़ाई जाती है। तो उसमें एक, अ, फाइनल ईयर के स्टूडेंट के लिए है, इम्पॉर्टेंट चैप्टर है the voice of God, written by Khushwant Singh. ये एक बहुत ही रोचक और बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है, एक एसे है जिसको इंडियन पॉलिटिकल सिनेरियो के, अ, मद्देनज़र रख के ये लिखा गया है। और यहाँ की जो आवाम है, जो जनता है, वो बेसिकली, अ, किसानी यहाँ की करती है, यानी कि यहाँ के किसान हैं। और किसानों में भी जो एफ्लुएंट, बहुत ज़्यादा ज़मींदार और सबसे अधिक खेती करने वाले जो भारत के किसान हैं वो है सिख, जो पंजाब में, अ, और हरियाणा में मिलते हैं। तो ये जो स्टोरी है वो एक गांव या यूँ कहें कि दो गांव के बीच की कहानी है, जिसको हम कॉमनली भाम्बा नाम के गांव से जानते हैं। एक्चुअली में दो गांव हैं, पहला है भाम्बा कलन और दूसरा जो है वो भाम्बा खुर्द है। तो भाम्बा खुर्द जो है वो बेसिकली मुस्लिम बहुल क्षेत्र के लिए है, वो दूसरे गांव, अ, को रिप्रेजेंट करता है। और भाम्बा कलन जो है वो स्पेशली सिख के लिए है, ठीक है। तो अब होता क्या है कि दोनों एडजॉइनिंग गांव हैं, अगल बगल में है, बीच में एक मिशनरी स्कूल है और, अम, एक टुम है जिसको हम जानते हैं सैयद बुल्हे शाह के नाम से। वो दोनों गांवों को लिंक करता है। तो यहाँ पर जो ज़मींदार हैं वो सब सिख हैं, बेसिकली सब सिख हैं। और बाकी जो मुस-, मुस्लिम्स हैं वो या उनके यहाँ बटाई पे काम करते हैं या खेतों में उनके काम करते हैं, जुताई करते हैं, बुआई करते हैं, और या फिर वो कुछ पॉटरी वगैरह बनाते हैं, ऐसे अप-, अपनी जीविका चलाते हैं जो भी, अ, मुस्लिम्स हैं। हिंदू भी हैं, सिख, ईसाई, ये तीनों जाति लगभग, अ, तीनों धर्म के लोग यहाँ पे रहते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा किसान जो एफ्लुएंट हैं या प्रभावशाली हैं या बहुत ज़्यादा ज़मीन के मालिक हैं वो सिख हैं। सो बेसिकली ये जो स्टोरी है वो सिख बेस्ड किसान के ऊपर है, क्योंकि भारत जो है वो एक किसान प्रधान देश है, ठीक है।
खेतीहर, एग्रीकल्चर यहाँ पर है। जो दिखाई देता है तरक भरक, वो कुछ एफ्लुएंट लोग हैं या पैसे वाले लोग हैं या कुछ चंद अमीर लोग हैं, वरना यहाँ की की जो आबादी है अधिकतर वो किसान है और गरीब है। लेकिन पंजाब के जो सिख हैं वो गरीब नहीं हैं, जो किसान हैं स्पेशली। तो ये मामला कुछ पॉलिटिक्स का है। जैसे गांव के जो लोगों की जो ज़िंदगी होती है वो कैसी होती है, तो बस अपने तक सीमित, किसी तरह से जी खा रहे हैं बस। और जहाँ तक पॉलिटिक्स की बात आती है तो वो इंडिविजुअल सोचते हैं, नेशनल लेवल नहीं सोचते हैं। नेशनल का मतलब कि अगर देश का हित होगा तो हर एक नागरिक का हित होगा। जब इंडिविजुअल सोचेंगे तो वहाँ सही और गलत गलत का फैसला करना मुश्किल हो जाएगा। क्या सही है और क्या गलत है वो निर्णय नहीं हो पाएगा और अक्सर गलत ही होता है। और इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है वो बेईमान, करप्ट और आपराधिक में अपराध में संलिप्त ऐसे लोग जो हैं वो नेता बनते हैं और उनको फ़ायदा हो जाता है। और वो इस चीज़ का पूरा ख्याल रखते हैं, पूरा इस पर निगरानी रखते हैं कि कोई परिवर्तन आम जनता के बीच नहीं आ पाए, कोई क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं हो जिससे उनकी ज़िंदगी बदल सके या वो सवाल उठा सके। तो ये चलता रहा है, आज नहीं, ये सदियों से चलता रहा है। ये रियल राजनीति इसी को कहते हैं। उसी में कुछ लोग होते हैं जो जो दबे कुचले होते हैं या जो बहुत ज़्यादा संघर्षपूर्ण जीवन जिए, तो उनके मन में आया कि थोड़ा बदलाव लाते हैं। तो बदलाव लाने के लिए वो राष्ट्रीय स्तर पे वो लड़ाई लड़ते हैं, संघर्ष लड़ते हैं, जेल जाते हैं, उनकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है, उनका सब कुछ लूट जाता है। तो ये एक विजन के साथ चलते हैं तो उनको कांटों पर चलना पड़ता है। कुछ ऐसी ही घटना है कि यहाँ के जो लोग हैं, भाम्बा जो कॉमनली गांव के नाम से जाना जाता है, तो वहाँ के लोग आम ज़िंदगी जी रहे हैं, खा पी रहे हैं और सुबह शाम काम करते हैं और दिन में दोपहर में यूँ कहें कि वो लोग आराम करते हैं, गपशप करते हैं, गाना सुनते हैं या फिर गांव में चक्की चलती है जो फ्लावर मिल जिसको कहते हैं, आटा चक्की, तो उसके जो इंजन के जो पाइप होते हैं उस पर एक कोई पॉट लगा दिया जाता है जिससे बहुत ही श्रिल आवाज़ आती है, लाउड, तो गांव के दूर दूर इलाके तक उसकी आवाज़ पहुंचती है और वही एक मोनोटोनस म्यूज़िक होती है उनको गांव के लोगों के लिए। तो ऐसे अपना वक्त बिताते हैं। न तो कोई नेता उनके यहाँ आता है अपने कंस्टिट्यूएंसी में पंजाब इलेक्शन के बाद, और न ही कोई ऐसा कोई अधिकारी आता है जो देख रेख कर सके, जो पूछताछ कर सके और इनकी समस्याओं को सुन सके। तो जीवन यूँ कट रही है। तो ऐसे में ही एक अचानक एक दिन गाड़ी आती है और ब्रिटिश रूल का ही लगभग शासन समझ लीजिए, उसमें एक जो डेप्यूटी कमिश्नर रहता है जो अंग्रेज़ों का शासक होता है, उसका नाम है फोर्सिथ। वो एक व्यक्ति को लेके आता है जिसका नाम है गैंडा सिंह, वो भी सिख है। दूसरा नाम है करतार सिंह, वो भी सिख है। और तीसरे हैं बाबा राम सिंह, जिनको कॉमनली बाबा, बाबा जी के नाम से जाना जाता है। तीनों के तीनों सिख हैं, तीनों के तीनों किसानों परिवार से बिलोंग करते हैं। लेकिन ये इनको छोड़कर ये किसान लोग नहीं है, ये एडवोकेट जनरल हैं और एक जज, ठीक है। तो इस तरह का इनका बैकग्राउंड है। लेकिन ये जो दो नाम हैं, गैंडा सिंह और करतार सिंह, जो नेशनलिस्ट पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, ये दोनों विख्यात हैं। पूरी तरह से इनको जाना जाता है कि ये लोग कैसे व्यक्ति हैं, हाईली करप्ट, ठीक है, लैविश लाइफ जीने के लिए। और ये जो इंग्लिश अधिकारी हैं, अंग्रेजी ब्रिटिश हुकूमत के, उनके लिए महिलाओं, महिलाएं मुहैया कराना, लड़कियां मुहैया कराना, शराब देना, खाना पीना, सब ये इन, इन लोगों का काम है। और बेसिकली गांव के लोगों को मूर्ख बना के शराब सिर्फ दे के और उनसे वोट लेना। और गांव के लोग बड़े ही भोले होते हैं, भोले कहें कि मूर्ख कहें पता नहीं, ये ऐसा खुशवंत सिंह सोचते हैं कि वो वोट दे भी देते हैं। मुद्दे क्या हैं? मुद्दे ये नहीं कि देश का क्या होगा या फिर हमारे इलाके का क्या होगा, कैसे शिक्षा बढ़ेगी, कैसे क्या होगा, कैसे रोज़गार मिलेगी, कैसे आम स्वास्थ्य केंद्र ठीक होंगे, ये नहीं। कोई व्यक्ति हमारा जेल में है तो उसको छुड़ाना कैसे, भले वो बड़ा अपराधी हो। इन मुद्दों पर वोट लोग देते हैं। हमें कुछ पैसे मिल गए उस मुद्दे पर वोट देंगे, हमारा पर्सनल काम कोई हो जाता है उस मुद्दे पर वोट देंगे। तो ऐसे में जो अपराधी लोग हैं या बहुत लुटेरे लोग हैं, वो नेता बन के आते हैं और वो जीत जाते हैं। वो इंश्योर करते हैं कि जीतेंगे ही जीतेंगे। सही लोग जनरली नहीं जीत पाते हैं। ऐसा खुशवंत सिंह ने एक परिदृश्य कायम की है द वॉइस ऑफ गॉड में। तो यूँ चलते रहता है। गैंडा सिंह आते हैं और अचानक सब चुप हो जाते हैं, सब लोग देखने लगते हैं, कुत्ते भौंकने लगते हैं, गाड़ी की आवाज़ से धूल उड़ने लगती है। जैसे इलेक्शन का समय आता है तो हेलीकॉप्टर उतर रहे हैं, गाड़ियाँ आ रही हैं, नेताओं का आना जाना बढ़ गया है अचानक, ठीक है, जनता जो है वो भगवान समान दिखने लगती है। तो ऐसा ही कुछ होता है। फिर करतार सिंह आते हैं, सब लाउड पूरा अनाउंसमेंट होता है, घोषणाएं होती हैं, नाम लिया जाता है, जिंदाबाद वगैरह वगैरह, जो आम इलेक्शन के समय में सुनने को मिलता है, ये होता है। सभी लोग सबके साथ वायदा करते हैं, देंगे वोट देंगे, बिल्कुल देंगे। कोई शराब देता है, कोई पैसे देता है, और सब लोग मान भी जाते हैं। पता नहीं, एक व्यक्ति है जिसका नाम है बाबा राम सिंह, वो बाबा जी के नाम से ही जाने जाते हैं। वो आते हैं घोड़े पे चढ़ के, उनके साथ दूसरा कोई है भी नहीं, अकेले हैं। उनका बैकग्राउंड से पता चलता है कि वो अपना सर्वस्व लगभग 20 साल से ऊपर की जो ज़िंदगी है कीमती, वो जेल में बिता दिए हैं, किसी अपराध में नहीं। वो यही संघर्ष चेतना के साथ क्रांति किए, विरोध किए, जागृति लाने की कोशिश की, यूनाइट करने की कोशिश की, लोगों को अच्छे के लिए मांग करने की कोशिश की, चेतना जगाने की कोशिश की, इसलिए किसी न किसी सिडिशन चार्ज में उनको फंसा के जेल में रखा गया ताकि लोग, लोगों के लिए कहीं भलाई ना कर दे, लोगों को जगा ना दे। ऐसा होता है। अब चोर उचक्के जब रहेंगे तो वो तो चाहेंगे नहीं कि ईमानदार लोग आए। तो ऐसा ही बाबा राम सिंह की छवि है, वो ईमानदार हैं और अपना सब कुछ घर द्वार, वो बेघर है बिल्कुल, लेकिन वो फिर भी समाज के लिए लड़ रहे हैं, वो सोशल लेवल पर लड़ रहे हैं और बाकी लोग इंडिविजुअल देखते हैं। तो ये लोग बड़े आसानी से झूठे वायदे में फंस जाते हैं, जो फेक प्रॉमिसेज होते हैं। कोई लिखित तो होती नहीं है, नेता आके प्रॉमिस करते हैं कि हमें जिताइए, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, सब कुछ कर देंगे, लेकिन होता कुछ नहीं है, क्योंकि वो अपनी जेबें भरने के लिए ही आते हैं। ठीक है। और जो फ़कीर है, जो चाह रहा है कि हम कुछ करेंगे, उनकी कोई नहीं सुनता। सब लोग प्रदर्शन में विश्वास करते हैं, जो दिखता है उसमें विश्वास करते हैं। अरे लोग बड़ा आसानी से कमेंट भी कर देते हैं कि अरे इसके पास तो खुद ही नहीं है, ये क्या भलाई करेगा। जबकि हकीकत ये नहीं, हकीकत ये है कि जिसके पास ज़्यादा संपत्ति है वो ज़्यादा और लालची है और उसे चाहिए। गरीबी में संतुष्टि होती है। बहरहाल तो इलेक्शन का समय आता है, चारों तरफ अफरा तफरी मचती है, सभी लोग अनाउंसमेंट करते हैं, आते हैं, अप भाषण देते हैं, लोगों को लुभाते हैं, प्रलोभन देते हैं, शराब से, पैसे से, किसी न किसी तरीके से, पर्सनल मुद्दे पर, और लोग लुभ भी जाते हैं। ये जनता बेचारी है कि भोली है पता नहीं। वहाँ पर सही है कि गलत है, अगर हम किसी कम्युनिटी को भी देखें तो तीनों के तीनों सिख हैं। खुशवंत सिंह का ध्यान यहाँ पर आकृष्ट करना है कि वहाँ पर तीनों सिख हैं, लेकिन उनमें से कौन सही है कौन गलत है, ये निर्णय किस प्रकार से होता है, किस स्तर पे होता है, क्या मुद्दा होता है, ये जनता तय नहीं कर पाती है। गांव गांव की एक अलग दुनिया होती है, गांव का एक अलग परिवेश होता है, उनकी अपनी एक अलग सोच होती है। सरकार बनती है, बिगड़ती है, गिरती है कि उठती है, उससे कोई ख़ास उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो अपनी अपने खेतों में मेहनत मजदूरी करते हैं और ऐसे उनकी अपनी जीविका चलाते हैं। तो उनको लगता है कि उससे क्या होने वाला है, जो आए जो कुछ दे दे ठीक है, उसी को सपोर्ट कर देंगे। लेकिन चेतना ये नहीं है। खुशवंत सिंह का कहना है कि this is not the awakening. Awakening क्या है कि रियल मुद्दे क्या है, इश्यूज क्या है जिससे एक क्रांतिकारी बदलाव आए। वह है शिक्षा, वह है रोजगार, वह है स्वास्थ्य, ये सब मुख्य मुद्दे हैं जिससे देश में बदलाव आएगा, समाज में बदलाव आएगा, क्षेत्र में बदलाव आएगा। ये मुद्दे किसान और गांव के लोग नहीं समझते हैं, तो सभी वायदे करते हैं। और ये जो बाबा राम सिंह हैं वो अकेले घोड़े पर चढ़ चढ़ के जाके बेचारे <clears throat> अपना कुछ कुछ भाषण देते हैं, कुछ कुछ सुना नहीं सुना कोई मतलब नहीं, लेकिन वोट ज़रूर मांगते हैं कि हमें वोट दीजिए, हम इस मुद्दे पर लड़ रहे हैं, हमारी ये, अ, अपनी डिमांड है कि आप वोट दीजिए तो हम ये बदलाव लाएंगे। सुनते हैं, नहीं भी सुनते हैं, क्योंकि इनके पीछे कोई जय जयकार करने वाला नहीं है, चापलूस लोग नहीं है, साइकोफेंट्स नहीं है लोग, दलाल लोग नहीं हैं, ठीक है। तो जनता जो है, बेचारी जनता या मूर्ख जनता कुछ भी कह सकते हैं, उन्हें जो दिखाई देगा प्रकांड प्रचंड, उनमें उनका ज़्यादा आस्था होता है। साधारण से सिंपल से दिखने वाली चीज़ों पर उनका विश्वास नहीं होता है। तो ऐसे ही जब वो, अ, घूमते रहते हैं बाबा राम सिंह कैनवास करने के लिए, वोट मांगने के लिए, तो उनको प्रोवोकेटिव सिडिशन चार्ज में उनको फंसा के गिरफ्तार कर दिया जाता है इलेक्शन संपन्न होने से पहले ही। ये बेचारे चे-, जेल चले जाते हैं। तब ये जो फोर्सिट है उनके ऑफिस में, अ, दस दिन बाद, इलेक्शन के दस दिन बाद जो काउंटिंग होती है, और ये अपना सर्टिफिकेट लेके निकलते हैं कि कैसे कैसे रिजल्ट आया है। तो रिजल्ट आता है गेंडा सिंह दस हज़ार पाँच सौ साठ वोट से जीतते हैं, करतार सिंह आठ सौ, आठ हज़ार तीन सौ चालीस वोट से जीतते हैं, और बाबा राम सिंह सात सौ साठ वोट ही मात्र प्राप्त करते हैं। यानी जो अंत में जो इ-, इनकी चर्चा की गई है उनकी ज़मानत जब्त हो जाती है। ये यहीं पर स्टोरी ख़त्म होता है। स्टोरी तो ख़त्म हो जाता है, लेकिन चिंतन का असंख्य ऐसी, ऐसे मुद्दे, ऐसी, ऐसे विचार छूट जाते हैं और, अ, Khushwant Singh वो सामने रख देते हैं, परोस देते हैं कि आप विचार करिए। लेकिन ये भारत के सिनेरियो को शो करता है। It's not only about Punjab और any other constituency, it is really about the whole, uh, country like India. ठीक है, तो ये पूरे देश की ये समस्या है, उसी को उजागर करने के लिए ये वॉइस ऑफ गॉड किया उन्होंने लिखा। और जनता आसानी से रिजल्ट सुन के कहती है कि <coughs> यही वॉइस ऑफ गॉड है, यानी जनता की जो, अ, चुनाव है, जनता ने जो चुनाव किया है, जनता ने जो चुना है, ये वॉइस ऑफ गॉड है। लोग कहते भी हैं जनता की आवाज़ भगवान की आवाज़ है। यही है, कैसे इलेक्शंस होते हैं, कैसे वायदे होते हैं, कैसे जीत होती है, सही गलत का कोई, ये लोकतंत्र होते हुए भी, होते हुए भी एक अजीब तंत्र है। उसी चीज़ को उन्होंने पोर्ट्रे किया हुआ है। ये आज हो या पहले हो, ऐसा चलता रहा है। तो ये कहानी रोचक है, सोचने योग्य है और आपके लिए एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। So wait for the next video. Thank you, keep on watching, sharing and subscribing. बहुत लोग हैं जो व्यू तो कर लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं और कुछ कमेंट नहीं करते हैं। So please keep on commenting, ask for the more video. Thank you very much, welcome.